भाई मोटर वाइंडिंग करने के बाद में मोटर के अंदर ऐसी दिक्कत क्यों आती है कि मोटर बहुत ज्यादा गर्म होती है, मोटर हीट बहुत ज्यादा होती है और कई बार तो ऐसा भी हो जाता है कि मोटर हीट होते होते हुए फूक जाती है, उसके अंदर से धुआं निकल जाता है, चाहे रनिंग की कॉइल फूक जाएगी चाहे स्टार्टिंग की कॉइल फूक जाएगी। तो कहां पर दिक्कत होती है, क्यों दिक्कत होती है, कैसे दिक्कत होती है, हमारी गलती होती है, मोटर की गलती होती है, जो स्पेयर पार्ट्स लाते हैं हम उसके अंदर लगाते हैं उनकी गलती होती है, तो कौन कौन से वो कारण होते हैं, सारी जानकारी आज की इस वीडियो के अंदर हम आप लोगों को देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं रामू प्रसाद और आप हैं SE solution यूट्यूब चैनल पर। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों मोटर गर्म होने का सबसे पहला कारण यह होता है कि जब आप अपनी मोटर की वाइंडिंग कर रहे होते हैं और वाइंडिंग करने के दौरान अगर आप उसके अंदर गलत डाटा डाल देंगे, यानी कि पहले जो उसके अंदर अगर पहले से यानी कंपनी से जो मोटर बन के आई थी उसके बाद किसी ने उसको वाइंडिंग किया, उसके अंदर गलत डाटा डाल दिया, उसके द्वारा वाइंडिंग किया वो मोटर फूक गया और वही डाटा आपने भी डाल दिया तो दोबारा से वो मोटर आपकी फूक जाएगी। इसलिए जब भी आप किसी मोटर की वाइंडिंग करते हैं तो आप उसी के जैसे दूसरी जो पहले आपने मोटर वाइंडिंग किया है उसका डाटा, उसका जो हिसाब किताब है थोड़ा सा लेकर के चलिए, ताकि आपकी मोटर के अंदर आगे प्रॉब्लम ना होने पाए, क्योंकि अगर सेम टू सेम वैसे ही डाल देंगे तो आपकी मोटर में प्रॉब्लम हो जाएगी। तो यही दिमाग लगाना होता है हम लोगों को वाइंडिंग के दौरान कि कहीं इसके अंदर जो डाटा डला हुआ है कहीं गलत तो नहीं डाल दिया बंदे ने। कई बार ऐसा होता है कि जो पीछे जिस बंदे ने उसकी वाइंडिंग किया तो उसके पास तार नहीं होते या कुछ टर्ने कम हो जाती हैं, तार डालता नहीं है या डाटा ही गलत डाल देता है, अनजाने में नया बंदा होता है वो। तो ऐसे में आपको ध्यान रखना होगा कि आपके पास में आधे एचपी की मोटर आती है तो इस साइज का पहले से किसी दो तीन मोटरों का डाटा आप अपने पास नोट करके रखिए और जो डाटा आपका मतलब बिल्कुल मतलब इसके हिसाब का मिलता है साइज के हिसाब से, उस डाटे को आप इस मोटर के अंदर डालिए। ये नहीं कि जो निकला वही डाल दिया, ऐसा बिल्कुल मत करना। हाँ, एक काम और कर सकते हैं कि अगर आपकी मोटर में मतलब मान लीजिए सब कुछ सही है, उसके बाद भी मोटर आपकी ओवर हीट होकर के फूक रही है, है तो वहां पे आप दो दो चार चार टन बढ़ा करके भी डाल सकते हैं, इससे आपकी मोटर गर्म होने से बचेगी। तो अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपकी मोटर के अंदर लंबे समय तक प्रॉब्लम नहीं आएगी। और रिवाइंडिंग के बाद में मोटर को गर्म होने का दूसरा कारण होता है दोस्तों कि अगर आप मोटर की वाइंडिंग मान लीजिए सही से किए हैं, कॉइल आपने सही डाला है, डाटा आपने सही डाला है, तार आपके सही साइज का है और उसके अंदर जो सेटिंग वगैरह की गई है यानी कि जो कॉइलों का जो साइज वगैरह है वो भी सब कुछ सही है, फिक्स है पूरा, उसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है, फिर भी आपकी मोटर गर्म हो रही है। तो कई बार ऐसा होता है दोस्तों कि हम अपनी मोटर के अंदर जो वार्निश डालते हैं बहुत कंजूसी करते हैं वार्निश डालने में। मोटर के अंदर पांच सौ रुपए की तार डाल देंगे लेकिन उसके अंदर जब वार्निश डालना होगा तो कई लोग तो उसके ऊपर बुरुश से वार्निश करते हैं या दो दो बूंद वार्निश उसके ऊपर टपका देंगे, जिसकी वजह से हमारी मोटर की जो वाइंडिंग हमारी हार्ड नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से अंदर से वह वाइब्रेट करती रहती है जब उसके अंदर करंट जाता है। तो वाइब्रेट होने के दौरान हमारी कॉइल जो होती है बहुत ज्यादा गर्म होती है, जिसकी वजह से हमारी मोटरें फूक जाती है। इसलिए वार्निश थोड़ा ढंग से किया करो।
और मोटर गर्म होने का दोस्तों तीसरा कारण होता है कि जब हम मोटर की फिटिंग करते हैं तो मोटर की फिटिंग के दौरान अगर इसका रूटर और स्टैंपिंग दोनों बराबर नहीं रहेंगे तो भी हमारी मोटर दोस्तों बहुत ज्यादा गर्म होएगी और वह गर्म होकर के फूक भी सकती है, खराब भी हो सकती है। इसलिए जब भी फिटिंग करते हैं तो आप अपनी मोटर की जो स्टैंपिंग है और रूटर है इसको बराबर रखें, बॉडी को पलट करके देखें और पलटने से भी अगर ना वो बराबर में आए तो आप उसकी बैरिंग को अगर आपने बदला है तो बैरिंग को अच्छे से ठोक करके, यानी कि पूरा ठोक करके भी आप उसको बराबर कर सकते हैं। और दूसरी बात, आप मोटर के अंदर वाइंडिंग, वायरिंग, वार्निश वगैरह सब कुछ सही कर दिया, लेकिन जब उसकी फिटिंग करते हैं और फिटिंग करने के दौरान वो मोटर जाम रहती है किसी कारण से, चाहे आपकी मोटर के रूटर के अंदर लगी हुई बैरिंग है वो खराब हो, या उसके अंदर आवाज बहुत ज्यादा हो, या उसके अंदर जो मतलब उसकी बैरिंग की सीट है वो कटी हुई हो, मतलब वो आपने उसके अंदर मतलब टक लगा दिया है, उसके अंदर पंच करके उसको फिट किया और बैरिंग आपकी टाइट हो गई है, ऐसे में भी मोटर की जो बैरिंग होती है उसमें आवाज हो जाती है और बैरिंग जो है उसकी टाइट हो जाती है। जब आपकी मोटर जाम चलेगी, जाम चलने के दौरान आपकी मोटर की वाइंडिंग के ऊपर बहुत ज्यादा लोड पड़ता है, जो कि हमारी वाइंडिंग बहुत ज्यादा गर्म होने लग जाती है। इसलिए दोस्तों जब भी आप अपने मोटर की वाइंडिंग करते हैं, वाइंडिंग के बाद में सब कुछ काम आप कंप्लीट करते हैं तो साथ में ये भी देखा करें कि कहीं इसकी जो बैरिंग है या इसके अंदर जो बुश लगा हुआ है, है सापट लगी हुई है, तो ये सब कहीं जाम तो नहीं है, ये बहुत ज्यादा टाइट तो नहीं है। तो ये अगर ये सब टाइट है तो इसको आप फ्री कीजिए, मक्खन की तरह पूरा चलना चाहिए। अगर ऐसा नहीं चलेगा तो निश्चित है कि आपकी मोटर हीट होगी और हीट होकर के धुआं भी दे जाएगी, ठीक है, इस बात का ध्यान जरूर रखिएगा। तीसरे नंबर पे दोस्तों वाइंडिंग, बैरिंग वगैरह सब कुछ ठीक है, आपने मतलब सब कुछ चेंज कर दिया, सही कर दिया, फिटिंग भी अच्छे से कर दिया, मोटर फ्री भी बहुत ज्यादा है, उसके बावजूद भी आपकी मोटर एक घंटे से ज्यादा मतलब नहीं चलती है या उसकी मोटर बहुत ज्यादा हीट हो रही है, गर्म हो रही है, तो ये भी चेक कीजिए कहीं आपकी मोटर के अंदर जो कैपेसिटर लगा हुआ है वो किसी ने गलत तो नहीं लगा दिया है। क्योंकि दोस्तों आज के समय में बहुत ज्यादा स्मार्ट लोग हैं, हैं जाएंगे दुकान पे कहेंगे भाई साहब हमारी मोटर बहुत धीरे धीरे चल रही है, थोड़ा सा बढ़ा करके इसका थोड़ा बड़ा कैपेसिटर दे देना ताकि हमारी मोटर की जो स्पीड है ना मतलब थोड़ा और तेज हो जाए। तो जहां 10 का कैपेसिटर लगा हुआ है जिस मोटर के अंदर, तो वहां कह देगा 15 का दे दूं, तो उसका तो पैसा बन रहा है, दस रुपए एक्स्ट्रा मिलेगा उसको, तो उठा के दे देगा, लो भैया 15 के ले जाओ लगाओ। जहां 10 का लगने वाला है, वीक हो गया था इस वजह से उसकी स्पीड कम हो गई थी, लेकिन 10 की जगह पे आप 15 का लगा देंगे तो निश्चित है कि आपकी मोटर गर्म ही नहीं होगी, बल्कि एक घंटे के बाद ही उनने धुआं दे देना है, वो हो जाएगा उसका सत्यानाश। लगेंगे आपके पूरे के पूरे फिर से 800 रुपए अगर आधे एचपी की मोटर है तो, ठीक है। इसलिए जब भी आप मोटर की अगर कैपेसिटर लेने जाते हैं तो कैपेसिटर सेम टू सेम, अगर आधे एचपी की मोटर है तो केवल 10 एमएफडी का कैपेसिटर उसके अंदर लगाइए, इससे बड़ा बिल्कुल मत लगाइएगा, 12 का भी नहीं, 9 का भी नहीं, ठीक है। 9 का लगा सकते हैं, चल जाएगा, लेकिन 12 का मत लगाइएगा, 15 का मत लगाइएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। और इतना सब कुछ करने के बाद भी अगर आपकी मोटर गर्म हो रही है तो, तो आपको ये चेक करना होगा कि अगर आपने मोटर की वाइंडिंग किया है तो मोटर की वाइंडिंग करने के दौरान कहीं आपने उसका जो कनेक्शन है वो गलत तो नहीं कर दिया है, या उसकी जो क्वाइलें आपने डाला है वाइंडिंग करने के दौरान कहीं वो क्वाइलें एक उल्टा और एक सीधा करके तो नहीं डाल दिया आपने।
इस बात पे ध्यान दीजिएगा। अगर ऐसा होगा तो क्या होता है कि आपकी मोटर के अंदर एम्पेयर ज्यादा आएगा, आपकी मोटर जो कि राउंड सही नहीं बनाएगी और आपकी मोटर हीट बहुत ज्यादा होगी और एक दिन की क्या बात करें, एक घंटे भी वो मोटर आपकी नहीं चलेगी अगर आपने उसको चला दिया। तो इसलिए आप जब भी वाइंडिंग करते हैं तो वाइंडिंग करने के दौरान आप ये चीज जरूर ध्यान रखें कि आप जब कॉइल डाल रहे हैं तो कॉइल जिस तरीके से डालना चाहिए सभी को एक ही तरीके से, जितनी कॉइलें हैं, जितनी कॉइलों का सेट है, सबको आप एक ही तरीके से जैसे पहले डालते हैं वैसे सबको डालना है। कई लोग दोस्तों उल्टा डालते हैं कॉइलों को, कई लोग सीधा डालते हैं। तो अगर उल्टा डाल रहे हो तो उल्टा ही डालिए सबको, और सीधा डाल रहे हो तो सीधा ही डालिए। एक उल्टा और एक सीधा डाल करके अपनी मोटर की वाइंडिंग आप नहीं कर सकते, कंप्लीट करेंगे तो आपकी मोटर के अंदर निश्चित है कि प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। इसलिए इन सब बातों का भी ध्यान रखते हुए अपनी मोटर की वाइंडिंग करें, जिससे कि आपकी मोटर में प्रॉब्लम ना आए, हीटिंग की और जलने की जो प्रॉब्लम होती है वो ना होने पाए। चलिए बढ़ते हैं आगे, जानते हैं अगली प्रॉब्लम के बारे में। और अंत में दोस्तों हम बात करेंगे दो प्रॉब्लम के बारे में जिसकी वजह से हमारी मोटर ओवरहीट होती है और फूक जाती है, खराब हो जाती है। पहला कारण, बहुत लोग लापरवाही करते हैं, उनमें मिस्त्री भी हैं और हमारे जो कस्टमर भाई हैं वो तो ज्यादातर इस बात पे मतलब गौर ही नहीं करते, उन्हें लगता है कि फालतू में लगा रखा है इसको। तो दोस्तों वो क्या है, मोटर के अंदर लगी हुई, यानी कि मान लीजिए आपके पास में कोई मोटर है और उसके अंदर लगी हुई जो पंखड़ी होती है, इसके अंदर पंखा लगा हुआ होता है, तो इसके ऊपर ज्यादातर लोग गौर नहीं करते हैं और ना गौर करने की वजह से सर्दियों के अंदर तो हमारी मोटर मतलब सही चल जाती है क्योंकि ठंडा मौसम रहता है, लेकिन दोस्तों जब गर्मियां आती हैं तो हमारी मोटर, कुछ तो मोटर चलती है उसकी वजह से गर्म होता है और कुछ जो है कि बाहर का जो टेम्परेचर होता है उसकी वजह से उसको सपोर्ट मिल जाता है और मोटर और धधकने लग जाती है। अब उसकी धधक को शांत करने के लिए इसके पीछे लगाया जाता है एक पंखा, एक पत्ती लगाई जाती है, कहीं किसी में प्लास्टिक की होती है, किसी में लोहे की पत्तियां होती हैं, हैं? तो उससे क्या होता है कि जब हमारी मोटर चलती है तो हमारी मोटर के पीछे से उसके ऊपर हवा लगती रहती है, तो हवा लगती रहती है तो मतलब जो बाहर की गर्मी है उससे थोड़ा बहुत मतलब उसका टेम्परेचर डाउन होता है और मोटर हमारी जो अंदर से जो धधक रही होती है तो वो थोड़ा सा ठंडा करता है उसमें। तो जब हमारी मोटर गर्म होती है तो गर्म होने के साथ ही साथ वो मोटर ठंडी भी होती रहती है। लेकिन अगर आप उस मोटर के अंदर जिसमें पंखा लगा हुआ रहता है, पीछे साफट निकली हुई रहती है, उसके अंदर पंखा लगा हुआ रहता है, अगर आप उस पंखे को नहीं लगाएंगे, किसी आलस से बस या पैसे ज्यादा खर्च हो रहे हैं इस वजह से या किसी भी कारण से आप पंखे को नहीं लगाते, तो निश्चित है सर्दियों में आपकी मोटर चल जाएगी, लेकिन गर्मियों के अंदर आप उसको फूकने से नहीं बचा सकते हैं। इस बात को आप नोट करके रख लीजिए। इसलिए आप जब भी मोटर की वाइंडिंग करवाते हैं, फिटिंग करवाते हैं, कैपेसिटर करवाते हैं, रिपेयरिंग करवाते हैं, कुछ भी करवाते हैं, तो उसके पीछे अगर पंखा लगने की जगह है तो पंखा उसके अंदर जरूर लगवाइए और साथ ही साथ उसका कवर भी लगवाइए। अगर कवर नहीं लगवाएंगे तो भी आपके पंखे के ऊपर हवा नहीं लगेगी, क्योंकि पंखड़ी की जो हवा होती है दोस्तों वो ऊपर मतलब ऐसे फेंकती है ऊपर के साइड में, चारों तरफ निकल जाएगा। और जब उसके ऊपर कवर लगाया जाता है तो कवर होता है वह आपके पूरे मोटर के ऊपर हवा लगती है उस कवर की वजह से। पंखड़ी के साथ साथ उसके अंदर कवर भी जरूर लगवाइए, जिससे कि आपकी मोटर ठंडी रहे, गर्म ना होने पाए और फूकने भी ना पाए।
और अंतिम कारण है दोस्तों मोटर फूकने का और उसको गर्म होने का कि जब आपके इलाके में या तो बिजली कम आ रही हो तो भी आपकी मोटर ज्यादा मतलब गर्म होएगी, और अगर ज्यादा अगर लाइट आ रही होगी यानी कि जिसकी कैपेसिटी से ज्यादा करंट आ रहा है और वहां पे आपने अपनी मोटर को ऑन कर दिया है तो भी आपकी मोटर जो है ज्यादा गर्म होगी और वहां पे फूक भी सकती है। दोस्तों क्या होता है कि मान लीजिए आपकी मोटर के अंदर मतलब ज्यादा करंट आ रहा है, यानी कि 220 वोल्ट से चलने वाली है, 240 आ गया, 50 आ जाए, तब तक तो आपकी मोटर झेल लेगी। लेकिन अगर 300 वोल्ट आ रही है किसी कारणवश, क्योंकि जो बड़े शहरी इलाके हैं वहां पे तो बिजली नॉर्मल रहती है, यानी कि उसमें फिक्स रहती है, ज्यादा ऊपर नीचे नहीं होती, फ्लक्चुएट भी होती है, तो 30-40 वोल्ट का फ्लक्चुएशन होता है। लेकिन बहुत मतलब मान लीजिए गांव के जो इलाके हैं, यहाँ पे कई बार लाइट जो कि 400 पहुंच जाएगी, कभी 150 आ जाएगी, कभी 100 रहेगी, कभी 300 हो जाएगी। तो ऐसे में क्या होता है कि अगर बिजली ज्यादा रहेगी तो वो आपकी मोटर के अंदर ज्यादा करंट जाने की वजह से मोटर आपकी गर्म होगी, खराब होगी, और अगर कम होगी तो वह पूरी राउंड नहीं ले पाएगी, लोड नहीं ले पाएगी, जिसकी वजह से आपकी मोटर गर्म होगी और वहां पे वो फूक भी सकती है। इसलिए जब फ्लक्चुएशन होती है जिस इलाके में, वहां पे अपनी मोटर को कम से कम इस्तेमाल करें। और सुरक्षा के लिए जहां पे मोटर आप इस्तेमाल कर रहे हैं वहां पर एक मीटर लगा के रखिए, है, जिसके अंदर कि आपका मतलब वोल्टेज बताता रहे कि यहाँ पे कितनी लाइट आ रही है। तो उसके आसपास 250 से लेकर के 200 के बीच में लाइट रहेगी तो आपकी मोटर दोस्तों जो 240 220 वोल्ट से बनी हुई है तो उसको आप वहां पे चलाएंगे तो आपकी मोटर के अंदर प्रॉब्लम नहीं आएगी, वह गर्म नहीं होगी और वो फूकेगी नहीं, खराब नहीं होगी। दोस्तों इन सब बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे वाइंडिंग करने के बाद में, है, कस्टमर को भी बताइए, खुद भी ये जानकारी रखिए, ताकि आपकी मोटर के अंदर जिसके अंदर आप काम कर रहे हैं, जिसकी वाइंडिंग कर रहे हैं, जिसकी वायरिंग बदल रहे हैं, जिसका कैपेसिटर बदल रहे हैं, जिसका कनेक्शन कर रहे हैं, उसके अंदर प्रॉब्लम ना आने पाए। दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये जानकारी, हमारी वीडियो कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नहीं किया तो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम।